हाय गाइस, तो बेसिकली मैं आज आपको बताऊँ कि सबसे ज़्यादा इशू हम Cromecast में फेस करते हैं। Cromecast में कहाँ कहाँ पे करते हैं, बहुत ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम WiFi से कनेक्ट करते हैं और WiFi से कनेक्ट नहीं होता है वो, और अगर हम यही अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करते हैं तो Cromecast कनेक्ट हो जाता है। तो ये एक बहुत ही बेसिक सा इशू है जो बहुत जगह मल्टीपल टाइम फेस होता है। और Cromecast में ये थोड़ा एक इशू रखरिंग है कि अगर कोई लैपटॉप में कास्ट कर रहा है क्रोम google crome के थ्रू तो कास्टिंग में इशू आता है। वो कास्ट कभी होता है कभी नहीं होता। कभी मोबाइल से प्रॉपर, मोबाइल के हॉटस्पॉट से प्रॉपर कनेक्ट होता है बट सिस्टम से नहीं होता, WiFi के नेटवर्क से नहीं होता है। तो ये इश्यूज बहुत लोग फेस करते हैं। तो इस इशू को हम resolve करते हैं सिंपल एक वन क्लिक में। एक बेसिक स्टेप्स है जो मैं आपको बताऊंगा, बहुत ही यूनिक इशू है और बहुत लोगों को फेस होता है। तो इसका कैसे सोल्यूशन हम निकालते हैं, चलते हैं इस वीडियो में आगे हम देखते हैं। तो सबसे पहले अपना जो हम मैंने आपको इशू बताया वो आपको समझ में आ गया वो हो। सबसे पहले हम जाएंगे गूगल में। गूगल में जाने के बाद में यहाँ अब मैं आपको एक, एक और चीज़ दिखाऊंगा कि सिंपली हम यहाँ पे गूगल ओपन कर लेंगे। ये हमारा गूगल ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले स्टेप्स क्या रहेंगे हमारे, तो बेसिकली क्या होता है कि देखिए मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखा है how to fix Chromecast can't can't connect to WiFi in all network. तो बेसिकली क्या होता है कि जो Cromecast है कनेक्ट तो होता है बट किसी भी मल्टीपल नेटवर्क्स में नहीं होता कनेक्ट। हमारे मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो गया, बहुत सही चल रहा है, और हम किसी दूसरे WiFi के नेटवर्क से कनेक्ट करते हैं कॉन्फ़िगर करके उसके ऐप में, तो भी इश्यूज क्रिएट करता है, तो और वो कनेक्ट नहीं होता। हम कास्टिंग ट्राई करते हैं वो भी ट्राई नहीं होता है। तो हम इस चीज़ को कैसे सिंपली वे में फिक्स करेंगे, आज चलते हैं आगे वीडियो में। सबसे पहले हम क्या करें, गूगल हमने ओपन कर लिया, Google Chrome। हम यहाँ पे Google Chrome का ये जो यूआरएल है, यानी कि बेसिकली हम फ्लैग्स को ओपन करेंगे। ये Google Chrome का एक फीचर्स है। तो हम ये जो यूआरएल है ये मैं डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा ताकि आप वहाँ से पिक कर लें। और मैं ये कॉपी करूँगा, यहाँ से कॉपी करने के बाद सिंपली जाऊँगा गूगल में और ये पेस्ट कर दूंगा यहाँ पे Google colon double slash flags slash, ये मैं एंटर कर दूंगा। एंटर करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे गूगल के एक्सपेरी ये डेटा बेसिकली क्या होता है कि हम कभी भी किसी इंफॉर्मेशन को कास्ट करते हैं किसी नेटवर्क में तो वो क्रोम उसको नहीं कास्ट करने देता है। तो अब हम कास्टिंग कर रहे हैं, जैसे ही हम कास्ट करेंगे इट मीन्स हमारा गूगल क्राउड Google Chrome cast होगा या एनी कास्ट होगा। बहुत सारे ऐसे डिवाइस आते हैं मार्केट में जो कि कास्टिंग का काम करते हैं। तो अब लेट सपोज आपके पास लैपटॉप है और आपको उस डेटा को किसी स्क्रीन पे शो करना है और वो और उस टीवी के बैकएंड में गूगल Cromecast लगा हुआ है। तो हम गूगल Cromecast की मदद से, और बहुत सारे ऐसे टीवी होते हैं जिसमें कास्टिंग के फीचर्स नहीं होते हैं। आजकल जितने भी नए टीवी आ रहे हैं उसमें Miracast, Google Chromecast, Anycast, बहुत सारे ऐसे फीचर्स इनबिल्ड होके आ रहे हैं। बट बहुत सारे ऐसे पुराने एल सी डीज और टीवीज हैं जिसमें कास्टिंग का ऑप्शन नहीं है, तो हम उस जगह पे गूगल Cromecast यूज़ करते हैं। तो सिंपली हमने इस फीचर्स में हमने ओपन कर लिया। यहाँ पे ओपन करने के बाद में ये हमारा फ्लैग्स ओपन हो जाता है। फ्लैग्स ओपन करने के बाद में हम क्या टाइप करेंगे यहाँ पे, connect to cast device all IP addresses. अब यहाँ देखिए ये जो फ्लैग्स हैं इसके अंदर हमें ये सर्च करना होगा। तो सिंपली हम यहाँ से कॉपी करेंगे, पेस्ट कर, जैसे ही हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे यहाँ पे आपको शो हो जाएगा connect to cast device on the all IP addresses. So have a media router connect to cast all device, यानी कि not just this this. तो ये क्या कर रहा है कि ये ना सभी IP addresses के लिए हमें इसे अनेबल करना पड़ेगा कि चाहे कोई भी IP address हो, किसी भी नेटवर्क का हो, अगर हम उसे रीचेबल हैं और कनेक्ट, अगर हम पिंग कर पा रहे हैं या हम उसमें आ, कोई आरटीओ नहीं आ रहा, कोई होस्ट नीच नॉट रीचेबल नहीं आ रहा, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इसको इसको हमें अनेबल करना पड़ेगा। तो ये बाय डिफॉल्ट पे है, तो बाय डिफॉल्ट पे नहीं, हम इसे अनेबल करते हैं। अनेबल करते ही एक पॉपअप आ जाएगा, your changes will take effect the next time your relaunching the Chrome. तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ना, अनेबल करने के बाद में हम यहाँ पे इसे रीलॉन्च कर देंगे। रीलॉन्च होते ही ये दोबारा एक ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे connect to cast device on all IP address और यहाँ पे क्या इनेबल। तो अब आप जब कनेक्ट करेंगे अपने WiFi के नेटवर्क से और अपने मोबाइल के नेटवर्क से या किसी भी नेटवर्क से इसको कॉन्फ़िगर करके कनेक्ट करेंगे तो ये बिल्कुल कनेक्ट हो जाएगा। यही एक फीचर होता है जिससे हमें मल्टीपल टाइम इश्यूज आते हैं और, और ये फीचर्स हम बार बार ट्रैक करते हैं। कभी हम लॉग चेक करेंगे, हम किसी जगह पे चेक करेंगे तो हमें नहीं मिलता है। तो ये बहुत ही बेसिक सा एक आंसर है इसमें और बहुत ही यूनिक इसमें चीज़ें हैं। तो आपको इस तरीके से किसी को भी अगर कोई इशू फेस होता है कि अगर उसके मोबाइल के हॉटस्पॉट से Cromecast कनेक्ट हो रहा है कॉन्फ़िगर करने के बाद में और आपके WiFi के नेटवर्क से नहीं हो रहा, तो ये एक फीचर्स आप अपने Cromecast में एनेबल करके आप उसको कॉन्फ़िगर करने के बाद में ये चीज़ करके आपका ये आपका काम करने लगेगा। तो इस तरीके से हमारा Cromecast का इशू रिजॉल्व होता है और आप इसे ट्राई करके भी देख सकते हैं। Thank you guys.